चलो चालू किया जाए, ठीक है। इसी चलो। April 21, question number 1, 3 deferred 5 Q 45 1 45, sorry 45 45 1, assuming AM 92 mortality for both individuals and that the individuals are independent with regards to mortality. ठीक है, सो 3 deferred 5 Q 45 45 1, तो कैसे सॉल्व होगा ये बताओ। पहले तो 3 साल जिएगा, राइट। सो थ्री पी फोर्टी फाइव का square into half five Q forty eight forty eight, ठीक है। फिर इंटू क्या हो जाएगा, 1 माइनस फाइव पी फोर्टी एट का स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर 2 देखो, सेम सेम टाइप का क्वेश्चन आ रहा है एग्जाम में। A life insurance company uses the following three-state model with constant forces of transition to price its standalone critical illness policies. Under these policies, lump sum benefit is payable when a life becomes critically ill during the policy term. No other benefits are payable. A 30-year policy with sum assured one lakh fifty thousand is issued to a healthy life age 35 exact. So N मेरा कितना है? 30. बेसिक सम एश्योर्ड मेरा कितना है? 1,50,000, ठीक है, और X मेरा कितना है? 35। ईपीवी दे दिया है, बोलता है when a life becomes critically ill, ठीक है, और फिर पहले एक्सप्रेस करने बोल रहा है और फिर सॉल्व करने बोल रहा है, तो क्या होगा बताइए, बोलिए। तो बाहर में तो 1.5 लाख आ जाएगा, कितना साल है, तो 0 से 30 ई टू द पावर बोलो माइनस हम लोग को बोला क्या है? When a life becomes critically ill during the policy term, तो कैसे होगा बताओ? एन तुम्हारा है, पहले तो न्यूमेरिकल वैल्यूज बोल रहा है, एक मिनट, अच्छा एक मिनट, बेसिस और इंटरेस्ट दोनों में यूज कर सकते हैं, बेसिस और इंटरेस्ट दोनों में यूज कर सकते हैं। सो ए टू बी एम हो गया, सिग्मा होगा ना, हेल्दी से सिक होगा, ठीक है, तो सिग्मा होगा, सो सिग्मा होगा माने यहाँ पर, अ, 0.02 होगा into e to the power में, अब देखो जैसे देख तो डेल्टा आएगा बट इंटरेस्ट 3% दिया है, so minus L N 1.03 minus, अब हेल्दी का हेल्दी में ही रहेगा तो सिग-, सिग्मा और म्यू तो 0.01 और 0.02, ठीक है, this whole thing into T D T, समझ गया ना? E to the power minus delta T होता है, e to the power minus mu plus sigma, क्योंकि हम लोगों को क्या चाहिए, हेल्दी का हेल्दी रहेगा, फिर जब सिक होगा तब उसको लमसम बेनिफिट मिलेगा 1.5 लाख का। तो म्यू और सिग्मा यहाँ पर रह गया, म्यू और सिग्मा यहाँ पर रह गया, ठीक है ना। फिर ईपीवी निकालने बोल रहा था, तो सॉल्व तो हम लोग कर ही लेंगे, सॉल्व में तो कोई दिक्कत है ही नहीं। तो this was question number 2। फिर 3 देखो, a fixed interest security of nominal amount 1 lakh was issued on 1st March 2017, ठीक है, and was issued on 1/3/2017 and was redeemed at par on एक एक तीन दो हजार बीस। Coupons were paid at the rate of 4%, ठीक है। The value of the inflation index at various dates during the term of the security was as follows.
हम लोगों को क्या बोला है, कूपन चार परसेंट का है, एक मार्च दो हज़ार सत्रह को इशू हुआ है और एक मार्च दो हज़ार बीस, मतलब अठारह उन्नीस बीस तीन साल, फोर परसेंट हो रहा है। रियल रेट के बारे में बोला है, coupons were paid at the rate of four percent, ठीक है, और रियल रेट के बारे में बोल रहा है। तुम लोग समझा, मतलब हाथ में कितना मिला है, चार हजार करके मिला है, हाथ में चार हजार करके मिला है, तो अठारह उन्नीस और बीस, तो हाथ में कितना मिला है, चार हजार करके मिला है, तो चार हजार इंटू चार हजार इंटू चार हजार इंटू, ठीक है ना। अब सबको मेरे को एक मार्च दो हजार सत्रह वाला इंडेक्स में लाना है, तो सब हम लोग करेंगे डिवाइड डिवाइड डिवाइड, और बीस में मेरा रिडेम्पशन भी होगा। रिडेम्पशन कितने पे हो रहा है, ये मेरे को मनी कैश फ्लो दे दिया है, मनी कैश फ्लो से अभी मेरे को निकालना पड़ेगा real cash flow, money cash flow से अभी मेरे को निकालना पड़ेगा रियल कैश फ्लो, ठीक है। तो सबको मेरे को लेके आना है टू फोर्टी पॉइंट फाइव पे, सबको मेरे को लेके आना है। कहां से, क्या चीज न्यूमरेटर में आएगा ना, because तुम क्या कर रहे हैं, तुम रियल कैश फ्लो में क्या करता है, तुम रियल कैश फ्लो से पेमेंट डेट से परचेज डेट पे लेके आता है, तो डेस्टिनेशन बाय सोर्स, तो तुमको क्या करना है, परचेज डेट आ जाएगा ऊपर और नीचे आ जाएगा पेमेंट डेट। बेसिकली तुम इन्फ्लेशन हटा रहे हैं, ठीक है। सो पहला वाला में आ जाएगा मेरा टू फिफ्टी सिक्स, फिर मेरा आ जाएगा टू सेवेंटी टू पॉइंट एट, फिर मेरा आ जाएगा टू एटी सिक्स पॉइंट सिक्स, यहां पर आ जाएगा मेरा V, V square, V cube, V cube. और अब इसमें डाल दो माइनस वन पॉइंट नाइन परसेंट डाल दो, और हम लोग खरीदे कितना में है, एक लाख में ही खरीदे हैं, तो हम लोग का जो परचेज प्राइस है वो वन लाख ही है। समझा ये वाला क्वेश्चन? हाई एक्चुअल इन्फ्लेशन ओवर, हाँ बोल बेटा।
तो फायदा क्या होगा उससे? अरे अल्टीमेटली तुमको घुमा फिरा के तो करना तो यही है। नहीं नहीं, इसमें तुमको दिखाना पड़ेगा पूरा प्रोसेस, पूरा प्रोसेस में तुमको दिखाना पड़ेगा। High actual inflation over the term of the loan has eroded the real return. The nominal rate 4%. However, as an average inflation, तो इन्फ्लेशन ऑन एवरेज 6% का है, ठीक है। ये जो है ना, इसके बाद वाला देखना, question number 4 again same type, इसमें 6 पे ब्रेक है। सो बेसिकली सबसे पहले मैं निकालूँगा ए जीरो टू टी, सो वो आएगा एक्सपोनेंशियल 0 से T 0.03 plus 0.005 S D S. फिर मैं क्या करूँगा, निकालूँगा ए जीरो टू सिक्स, फिर दूसरे वाले के निकालूँगा A zero to T, so that will be zero to six into A six to T. फिर निकालूँगा ए सिक्स टू टी ताकि ऊपर वाले में लगा सकूँ। सो ये हो जाएगा integration six to T zero point one minus zero point zero one S. Kirti, तुम हमको लगता है ना तुम नेक्स्ट टाइम एग्जाम देना। अच्छा एक बात बताओ, जो अपने लास्ट में डिस्कस किए थे, इसमें फिर कौन सा साल के बाद घटेगा? 10 साल के बाद। 10 साल के बाद घटना चालू हो जाएगा ना। 0.1 माइनस 0.01 इंटू 10 जब करेंगे तो 0 आ गया, फिर जब 11 डालोगे तो माइनस 0.01 आएगा, 12 डालोगे तो ये आएगा, 10 साल के बाद फिर घटना चालू हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेरा आ जाएगा। फिर बोला है 5000 is invested at time 2 for 5 years, calculate the annual norm. सबसे पहले तो मेरे को ये निकालना पड़ेगा, हम लोग करेंगे 5000 into A zero to seven by A zero to two, क्योंकि इससे मेरा क्या निकल जाएगा बताओ, zero to seven A zero to two, तो इससे मेरा निकलेगा टू टू। फिर हम लोग को बोला annual nominal rate of return convertible monthly, तो 5 साल है तो क्या हो जाएगा, खाली ये वाला पार्ट के लिए this should be equated to 1 plus I twelve by twelve whole to the power twelve into five. Five में आओ, Force of mortality mu star x experienced by a particular population at all ages where x is not necessarily an integer is 20% higher than that under PMA. Calculate the following based on mu star x assuming 7%. A due 73, A 73. एक निकल जाएगा तो दूसरा भी निकल जाएगा, because A 73 is what 1 minus D A due, ठीक है। सो A due 73 पे फोकस करते हैं। सो A due 73 का अगर हम लोग एक्सपेंशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, 1 प्लस वी पी बोलो 70 plus V square two P seventy, P seventy two P seventy निकालना है, राइट। अपने को बोल दिया 20%, so mu star x is what 1.2 mu x, ठीक है। सो
इसमें तो हम लोग क्यू निकाल के ही करेंगे ना, बोले थे क्यू ही करके।
हम्म <coughs> देखो पहले तो इसके बाद हम लोग क्या लिख सकते हैं, TPX star is exponential minus integration 0 से t mu star x plus s ds. So this will be exponential minus integration 0 से t 1.2 mu x plus s ds, ठीक है। So this is nothing but, आप इसमें ना 1 डालो, आप इसमें t की जगह में 1 डालो तो यहां पर तो आ जाएगा p star x. So this is px to the power 1.2, क्योंकि 1.2 बाहर आ जाएगा। हम लोगों को क्या बोला है, समझा? आप t के जगह में 1 डालोगे तो 0 से 1, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ऐसे लिख सकते हैं ना हम लोग, है ना? मल्टीप्लीकेशन में ही तो है। हम्म, एक चीज समझो, ये वाला को ऐसे नहीं लिख सकते क्या? प्लस नहीं है, पावर में है। मैंने कंफ्यूज मत होना। जैसे this is e to the power 1.2 into minus, so ये वाला पूरा पार्ट का पावर में 1.2 आ गया, ठीक है। सो हाँ, मतलब आप इसको एक्सपैंड करो ना, यहां से मैंने क्या किया, ये 1.2 बस बाहर आ रहा है, जैसे 0 से 1, ठीक है, इंटू 1.2 आ रहा है ये, तो ये वाला पूरा is what P x, तो P x to the power 1.2 हो जाएगा ना, because जब आप इसको करोगे तो यही आएगा, प्लस में नहीं है, प्लस में होने से नहीं लिख सकते थे वैसा, पावर पे है। E to the power A B is what, E to the power A to the power B, multiplication में है, तो ये हो गया। सो इसके बाद हम लोग क्या लिख सकते हैं, जो अपना आया था 1 plus V P seventy to the power 1.2 plus V square two P seventy to the power 1.2, बस अगर ये हो गया तो वो भी हो जाएगा, ठीक है। 6 नंबर पे आइए। Special whole life assurance policy is issued to a life age 45 exact. तो एक्स मेरा कितना है, 45 whole life assurance. The policy provides benefit, तो मेरा बेसिक सम एश्योर्ड कितना है, 40 के to death on death within 15 years of inception and 50,000। So पहला 15 साल के लिए कितना है ये, और फिर उसके बाद कितना हो जाएगा 50 के, उसके बाद end of year of death, ठीक है, EPV of the benefit payments, variance of the present value of benefit payments. तो ईपीवी क्या हो जाएगा, Forty thousand into A forty five one fifteen plus fifty thousand V to the power fifteen, ठीक है। और इसी का अगर हम लोग को वेरिएंस निकालना होगा तो हम लोग निकालेंगे फोर्टी थाउजेंड का square two A forty five one fifteen, ठीक है। फिर हम लोग निकालेंगे प्लस फिफ्टी थाउजेंड का square V to the power thirty, ठीक है। ये मेरा आ जाएगा। सात नंबर देखो, life insurance company issues twenty year with profit endowment assurance policy. So मेरा एन कितना है? With profit endowment assurance policy to life age forty five exact. <clears throat> हम लोग को सम एश्योर्ड कितना दे दिया है? Sum assured together with any attaching bonuses, ठीक है। The company assumes future reversionary compounded vesting at the end, just अभी किए। Level premium payable annually in advance, select छह percent initial expense renewal of each annual premium, claim expense one forty on death और मैच्योरिटी, ठीक है। एकदम सेम सेम टाइप का क्वेश्चन है, तो कैसे सॉल्व करेंगे? P A due forty select twenty, so this is equal to what बताइए?
हाँ एक्स फोर्टी फाइव है। So P A due forty five select twenty, so this is equal to what? Same अभी जैसे किए थे वैसे ही करेंगे। One lakh fifty thousand by one point zero one nine two three zero eight A forty five select one twenty plus one lakh fifty thousand V to the power twenty twenty P forty five at the rate four percent. In fact ये वाला भी जो होगा फोर परसेंट पे ही होगा। फिर इसके बाद में प्लस में आएगा टू हंड्रेड, फिर आएगा पी का सेवेंटी फाइव परसेंट, फिर आएगा zero point zero two five P A due forty five select twenty minus one plus one forty A. ठीक है ना। लोन स्केड्यूल का बहुत बड़ा क्वेश्चन है बट चोमू ही होगा। ठीक है, लोन स्केड्यूल का बन नहीं सकता क्वेश्चन, बन सकता होगा बाकी लोग के लिए डिफिकल्ट हो सकता है बट लोन स्केड्यूल में क्वेश्चन बन नहीं सकता है। आइए देखते हैं। ऑन फर्स्ट जनवरी 2022, मैंने कैसा भी टाइप का क्वेश्चन दे दे, मेरे को लगता है कि उसको खोल के किया जा सकता है। ऑन फर्स्ट जनवरी 2022, मैंने CT1 का जो पूरा पार्ट है, मतलब once, uh, the contingencies part come into picture, I feel that उसमें कुछ भी क्वेश्चन दे दे, कुछ भी, मैंने 45 से 50 नंबर का कुछ भी दे दे, I feel उसको खोल के किया जा सकता है। मतलब उसमें तुम लोगों को कोई भी, अ, ऐसा नहीं देगा कि भाई ये सोचना पड़े, क्योंकि कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, we can use the first principles. दो मिनट एक्स्ट्रा लगेगा बट वो क्वेश्चन शॉर्ट शॉर्ट बनेगा ही बनेगा। On first January 22, a student plans to take out a 10 year bank loan. ठीक है, सो एक, एक, एक बाईस, ठीक है, 10 साल का बोलता है बैंक लोन लेगा।
पंद्रह हजार का। Under the repayment schedule, installments will be paid monthly in arrears. The first installment at the end of January 22x, 2x and 60x. पांच साल है। The remaining installments from the end of January 27, पांच साल बढ़ेगा और फिर उसके बाद में 60x पे ही रहेगा। बारह परसेंट है, हम लोग को x का इक्वेशन लिखना है, फिर वैल्यू निकालना है x का। So basically this will be x I A sixty plus sixty x V to the power sixty A sixty, क्या सही? और बारह परसेंट पे जाके आई ट्वेल्व का वैल्यू देख लो, उसको डिवाइड बाय ट्वेल्व कर दो, ठीक है। Now this should be equal to, इसके बाद कैलकुलेट करने बोल रहा है तो कैलकुलेट करके आपका इसका आंसर आएगा five point dollar five point three three आएगा। फिर हम लोग को बोल रहे हैं write down the equation to calculate loan outstanding after the instalment paid at the end of December twenty six. तो बाईस using the retrospective method. So retrospective method में पहले पांच साल लोन को अक्यूमुलेट करिए। सो पंद्रह हजार one plus I to the power sixty, I मान लो मंथली इफेक्टिव है, आई मान लो एक बार मंथली इफेक्टिव है, ठीक है। सो, uh, माइनस पिछला पांच साल में जो भी पेमेंट हुआ है उसको मेरे को अक्यूमुलेट करना है ना। So this will be X I A sixty one plus I to the power sixty, यही तो होगा, ठीक है। फिर दोबारा से बोल रहे हैं लिख के सॉल्व करो, फिर बोल रहा है कमेंट करिए, तो कमेंट में तो यही आएगा, आपने रट चुके हैं कमेंट कि जो लोन स्केड्यूल है वो कैसा हो रहा है, एक्स फिर हो रहा है टू एक्स थ्री एक्स। तो शुरू में जो अपने जो पेमेंट कर रहे हैं बहुत कम कर रहे हैं, तो जो पेमेंट कर रहे हैं ईएमआई का उससे इंटरेस्ट भी सफाइस नहीं होगा। आप करो पंद्रह हजार का मोटा मोटी अगर एक परसेंट करेंगे तो कितना आता है, महीना का एक परसेंट करेंगे तो डेढ़ सौ आता है, नहीं समझा? पंद्रह हजार का एक परसेंट भी अगर करते, बारह परसेंट साल का है ना, तो अट्ठारह सौ आना चाहिए <clears throat> साल का अठारह सौ, उसको डिवाइड करें एक परसेंट डेढ़ सौ आता है, बट हमने पेमेंट कितना कर रहे हैं फाइव पॉइंट समथिंग, तो, तो सफाइस नहीं होगा। ट्वेल्व एक्स अपने ट्वेल्व एक्स भी करते हैं तो भी तो सिक्सटी हो रहा है ना, तो पहला दो तीन साल तो लोन बढ़ेगा ही, क्योंकि अपने जो पेमेंट कर रहे हैं बहुत कम कर रहे हैं, वो सफाइस नहीं करेगा पूरा, ठीक है।
<clears throat> आंसर हो गया। As interest exceeds repayments at early durations, the loan outstanding will increase, repayments will only start to reduce. Uh, repayments will only start to reduce loan outstanding once the repayments increase beyond a certain amount. Therefore, by halfway through the term, the loan outstanding has barely reduced. Thus, very little of the initial loan has been paid off. ठीक है ना? Write down an equation to calculate total interest paid during 2027. तो 22, 23, 24, 25, 26, 27 मतलब क्या होता है? 27 मतलब क्या होता है बताइए? सिक्स्थ ईयर का बात हो रहा है तो सिक्स्थ ईयर के लिए बोल रहा है इंटरेस्ट, तो loan outstanding at time 5 minus loan outstanding at time 4, तो अपने क्या करेंगे? Sixty x A sixty minus six, sorry मैं वहाँ पर भी गलत लिख दिया था एक्चुअली, सॉरी, नहीं ठीक ही तो है, हाँ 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 सॉरी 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 वही मैं बोला, sixty x A sixty minus sixty x A forty eight. तो this is what capital repaid, right? Total interest is what? Sixty x को अपने 12 से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस दी कैपिटल रिपेड। हम्म हम्म सिक्स ईयर ऑनवर्ड्स तो सिक्सटी एक्स का ही तो पेमेंट हो रहा है, वही तो बोला क्वेश्चन में। हाँ, फिफ्थ माइनस फोर्थ क्या होता है? ट्वेंटी ट्वेंटी बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, सिक्स ईयर का इंटरेस्ट निकालने बोल रहा है। So loan outstanding at time 5 minus loan outstanding at time 4। Retrospective method से बोला है क्या? ना, करना ही नहीं है। हाँ वैसे ही करना है, प्रोस्पेक्टिव से ही करना है। रेट्रोस्पेक्टिव से करना भी सेम है। तुम लोग आ, जैसा भी हम लोग किए थे यहाँ पर, रेट्रोस्पेक्टिव से भी एक तो किए थे ना, यही था ना, ऐसे ही टाइप से करना पड़ेगा। सो ये क्या था, ये टाइम फाइव का था, सो टाइम सिक्स पे क्या हो जाएगा, यहां पर सेवेंटी टू आ जाएगा, ये आएगा और इसके साथ और आएगा X I A sixty plus sixty X A twelve V to the power sixty, फिर उसको अक्यूमुलेट करना पड़ेगा। या फिर इसी में अगर हम लोग करना चाहेंगे तो एक टर्म हम लोग ऐड कर सकते हैं, सिक्सटी एक्स एस अरियर में हो रहा है ना, S twelve, monthly effective rate से करेंगे तो सिक्सटी एक्स एस ट्वेल्व, तो वैल्यू सीधा टाइम सिक्स पे आएगा। टाइम फाइव का तो ये हो ही गया, ठीक है। फिर हम लोग को बोल रहे हैं the bank also offers the ten year loan with the same interest rate but where the monthly installments remain level. Comment on whether the total interest paid by the student under this revised offer would be greater or less. Obvious सा बात है, जब आप लेवल पेमेंट्स करते हो तो आपका इंटरेस्ट कम लगेगा ना, क्योंकि अभी यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर आप x two x three x करके जा रहे हो, तो आपका जो लोन है, लोन तो कुछ सालों तक बढ़ रहा है, तो ऑब्वियस बात है अगर आप लेवल पेमेंट्स करोगे तो उसमें से क्या होगा, कुछ आपका प्रिंसिपल कंपोनेंट पे जाएगा and you will also suffice the full of interest payment. ठीक है ना, क्लियर है मैं क्या बोल रहा हूं? Under the revised payment schedule, more of the loan will be repaid earlier and so the loan outstanding at any one time will be less than under the original schedule. क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, शुरू में तो आपका इंटरेस्ट भी पेमेंट पूरा नहीं हो रहा है। आज अगर आप देखोगे डेढ़ सौ के जगह में आप पहला महीना में पेमेंट कर रहे हो फाइव पॉइंट थ्री थ्री, फिर इंटू टू इंटू थ्री, मतलब जब तक ये into thirty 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 one thirty two नहीं आएगा तब तक तो आप इंटरेस्ट पेमेंट भी ढंग से नहीं कर पाओगे। मतलब पहला तीन चार साल तो आप खाली इंटरेस्ट मैचअप कर रहे हो। ठीक है, नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर नाइन पे आइए। Green Investment Company has the opportunity to purchase a factory for four lakhs. The factory is to be leased and at and two different companies A and B are interested in the lease. तो क्या बोल रहा है, परचेज करेगा कितना में? परचेज प्राइस मेरे को दे दिया है चार lakh. Company, the Green Investment Company will need to spend another fifty thousand refurbishing the factory. Company A will pay rent annually in advance for twenty years starting immediately.
The rent will increase by 3% at the end of 20 years. Company A will purchase the factory for साढ़े चार lakh. Calculate the initial rent payable by company A to give the green investment company IRR 9%. बोलो कैसे करेंगे? तो 4 लाख में खरीद के 50,000 और स्पेंड करेगा तो साढ़े चार लाख, राइट? उसको मिलेगा क्या? एनुअल रेंट बोल रहे हैं ना, so x plus x into 1.03 V plus ऐसी जाएगा ना, dot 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 plus x into 1.03 V to the power 19। फिर 20 साल के बाद में क्या होगा? साढ़े चार lakh V to the power 20। इस पे 9% डालो, 9% डाल के क्या सॉल्व करेंगे? एक्स। बोला है ना आईआरआर चाहिए। फिर बोलता है company will, company B will pay rent at an initial level amount of इतना payable monthly in advance starting immediately. The rent will increase by 50% at the end of the 10th year and remain at this level at the end of 20 years. हाँ ठीक है, इसमें भी बहुत सी इजी है, बी का भी इजी है। सो बी वाले में उसका कुछ रिफर्बिशमेंट कॉस्ट सब नहीं लग रहा है ना, कुछ आएगा बेसिकली ना कुछ जाएगा। इनिशियल लेवल तो 44,000 क्या बोल रहा है, 44,000, so A payable monthly in advance, so A due 10 साल, एक साल में 12 बार, फिर plus V to the power 10, 44,600 into 1, ठीक है, इंटू 1.5 कर लो, इंटू ए ड्यू 10 12, ठीक है। इसको 9% पे सॉल्व कर लो, 9% पे सॉल्व करेंगे तो NPV will be greater than 0। माने बेसिकली ये वाला पार्ट क्या है पीवीआई, ये वाला पार्ट क्या है पीवीओ। अपने को करना है PVI minus PVO should be greater than 0 at the rate. इसका मतलब क्या है, मेरा जो आईआरआर है वो क्या है, 9% से ज्यादा है। Green investment company does not have the capital available to purchase the factory but can take out a loan at 9.5. The loan is to be repaid over 20 years. Green Investment Company decides to accept the proposal from Company B and takes out a loan. Calculate the accumulated profit of the investment after 20 years using effective इतना. हाँ, सो बी से कर रहे हैं ना, मैंने सेम ही इक्वेशन को अपने को वो करना है। देखो ये सेम चीज को साढ़े नौ पे सॉल्व करना, माइनस करना चार लाख, समझ गया? तो मेरा क्या आ जाएगा, NPV at the rate 9.5%, फिर इंटू करेंगे 1.095 टू द पावर 20, तो मेरा आ जाएगा अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट टाइम 20 पे। क्या नहीं समझ में आया? इंटू कहां कर रहे हैं, पहला बात ये बताओ। अपने को क्या बोला है क्वेश्चन में, अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट निकाल, बोलता बी का प्रोजेक्ट, अब बोलता बी का प्रपोजल एक्सेप्ट किया है, तो अगर वो बी का प्रपोजल एक्सेप्ट किया है तो इसका मतलब क्या है, बी का ही इक्वेशन चलेगा। तुम क्या कर रहा है, तुम पहले एनपीवी निकालेगा साढ़े नौ पे, क्योंकि साढ़े नौ बोला है ना, तो साढ़े नौ पे पहले एनपीवी निकाल ले, फिर उसको 20 साल अक्यूमुलेट कर दे। देख ये प्रोजेक्ट का स्टार्ट है और ये प्रोजेक्ट का एंड है, तो स्टार्ट पे निकाला तो एनपीवी, एंड पे निकाला तो अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट, दोनों है सेम ही चीज। तो एनपीवी साढ़े नौ पे निकाल के इसको अक्यूमुलेट कर दे, क्योंकि एनपीवी का इक्वेशन ऑलरेडी बना हुआ है, एनपीवी का इक्वेशन ऑलरेडी बना हुआ है, तो साढ़े नौ पे एनपीवी निकाल, उसको 20 साल आगे ले जा, तो अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट बन जाएगा। दोबारा से इक्वेशन क्यों बनाएगा, दोबारा से इक्वेशन बनाएगा तो कैसा बनेगा वो भी देख ले। दोबारा से अगर इक्वेशन बनाएगा तो तुम बनाएगा 44,600 S D U ten twelve into one point zero nine five to the power 10, फिर प्लस तुम करेगा 44,600 इंटू 1.5 एस डी यू 10 12, फिर करेगा माइनस, शुरू में 4 लाख का इन्वेस्टमेंट था उसको तुम अक्यूमुलेट करेगा one point zero, one point zero nine five to the power 20, हो गया, एक ही बात है। ठीक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 में आइए, 10 पे आइए। On January 2011, life insurance company plan to issue the following two policies to lives then aged 45 exact. तो एक एक क्या बोल रहा है, एक एक दो हजार ग्यारह, ठीक है। तो एक्स मेरे को कितना बोल दिया है, 45।
15 year without profit endowment assurance with a sum assured of S payable on maturity or immediately on earlier death and with premiums of P payable annually in advance. 15 year temporary life annuity payable annually in advance purchased with a single premium 50,000. The annual annuity payments were calculated to be exactly sufficient to pay the premiums for the endowment assurance as they fall due. P और S निकालना है, तो दो इक्वेशन है, दो अननोन है, दो इक्वेशन है, दो अननोन है, इसको सॉल्व करेंगे। चलो ट्राई करो इसको। पहला वाला के लिए क्या बोल रहा है, बोलता है 15 year with profit endowment assurance with sum assured of S. तो 50,000 से क्या खरीदा पहले तो ये बताओ। 50,000 से खरीदा टेम्पोररी एनुइटी 15 ईयर का, सो पी ए ड्यू, एसी नहीं बंद होगा, 4515, P A due 4515, single premium 50,000 दे रहे हैं, उससे बदले में खरीद रहे हैं टेम्पोररी एनुइटी 15 साल का, सो पी ए ड्यू 4515, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहां से पी निकाल लो।
सिंगल प्रीमियम तो पी आएगा ना।
बेटा आप एक बार पैसा देके एनुइटी खरीद रहे हो इतना का, एक बार आप पैसा दे रहे हो और आपको हर महीना फिर एनुइटी मिलेगा। सिंगल प्रीमियम का मतलब क्या होता है, आपने एक बार एनुइटी प्रोडक्ट फिर कैसे परचेज होता है, एनुइटी प्रोडक्ट कैसे खरीदेंगे? आपने एक बार पैसा दिया, उसके बदले अब आप बार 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 पैसा लोगे, उसी को तो एनुइटी प्रोडक्ट बोलते हैं ना। The annual annuity payments were calculated to be exactly sufficient to pay the premiums. बोलता है यहां से जो प्रीमियम आएगा उसको अब हम लोग एंडोमेंट इंश्योरेंस में यूज करेंगे। सो पी एंडोमेंट इंश्योरेंस में कैसे यूज करेंगे? P A due, P A due 4515 is equal to S A bar, S A bar 4515, immediately on death बोला है, 15 साल का एंडोमेंट इंश्योरेंस है, ठीक है। तो यहां से एस सॉल्व कर लेंगे, सो पी और एस अपना निकल जाएगा। तो अपना पी यहां से आएगा, पहला वाला इक्वेशन से पी अपना आएगा 4391.36 और एस अपना आएगा पहले वाले से, एस अपना आएगा डॉलर्स 88,846, 88,846.03।
एक हिसाब से हम लोग एस ए बार फोर्टी फाइव
हाँ हाँ हम्म, डाल फिर दोबारा। तुम वो गलत किया होगा इसमें, बार को पहले तोड़ना पड़ेगा because pure endowment में बार नहीं होता है, पूरा में नहीं होगा, अलग से करना पड़ेगा। सो एक चीज देख लेना, ए बार 4515 जो है this is 1 plus I to the power 0.5 A 45 115 plus the policies were actually issued with S is $90,000. तो S मेरे को दे दिया है dollars 90,000 payable under each endowment assurance policy and an annual premium P. P का जो हमारा एनुअल प्रीमियम है that is dollars 44,050. On 31st December 2020, there were 550 policies still in force. During 2020, there were 6 deaths with no other decrements taking place. Calculate the mortality profit, comment on your numerical. अब क्या बोल रहा है, 1 जनवरी 2011 और 31 दिसंबर 2020, तो कितना साल हो गया, 10 साल। 550 policies still in force, 6 deaths. So, uh, 10th year का बिगिनिंग पे, 10th year का बिगिनिंग पे कितना लोग था, 550 policies plus 6 which is 556. Actual deaths मेरे को दे दिया है 6. एक्सपेक्टेड डेथ्स कैसे निकालेंगे जल्दी बताओ, एक्सपेक्टेड डेथ्स कैसे निकालेंगे? एसी चलाओ, 556 इंटू क्यू 54 होगा, ठीक है, बस छोड़ दे, रिमोट से कोई बंद किया मेरे को लगता है, कहां पर, एक बार बंद कर उसको, लाल बटन दबा, जोर से दबा, अब चालू कर, जोर से चालू कर, पीछे ले चला दो, अरे नहीं हो जाए कोई दिक्कत, ऑफ कर दो, नहीं नहीं 3 स्टार एसी है, सस्ता है, ठीक है। अब रिजर्व निकालना पड़ेगा ना, we ten, so we ten कैसे निकालेंगे बताओ, we ten निकालना पड़ेगा, बोलो। 90,000 क्यों? हाँ ठीक है, Ninety thousand A bar बोल दिया है, दोनों ही बोल दिया है, ठीक है। ये एंडोमेंट का हुआ, दोनों के लिए निकालना पड़ेगा ना। अब एनुइटी के लिए we ten निकालो, ये तो एंडोमेंट इंश्योरेंस के लिए था, फिर अब एनुइटी के लिए निकालो। सो एनुइटी के लिए तुम्हारा जो we ten आएगा, so it will be four four five zero A fifty five five due, और इसका जो डीएसएआर आएगा वो क्या आएगा, जीरो माइनस we ten. अच्छा, उसका डीएसआर क्या आएगा? वेरी गुड, हाँ वन पॉइंट, क्योंकि इमीडिएटली ऑन देते हैं ना, तो एंड ऑफ the year पे लेके जाना पड़ेगा। अब दोनों में ही हम लोग, अ, वो तो सेम ही यूज करेंगे, बाकी सब कुछ बिल्कुल सेम होगा। हाँ अलग अलग निकलेगा बट बाकी सब कुछ सेम होगा, मतलब जैसे एक्सपेक्टेड डेथ्स और वो सब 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 सेम होगा। अब जैसे कमेंट करने बोला है द इंश्योरेंस कंपनी एक्सपेक्टेड इतना डेथ्स वेयर सिक्स डेथ्स, सो ही सेम बोलना है। एंडाउमेंट इंश्योरेंस में क्या होगा, अगर ज्यादा डेथ हो गया तो दिक्कत है, क्योंकि रिजर्व देखो ना, मैंने डीएसआर देखना पड़ेगा। डीएसआर, अ, एंडाउमेंट का पॉजिटिव है और उसका नेगेटिव होगा, तो एंडाउमेंट इंश्योरेंस के लिए क्या लिख सकते हैं कि अगर उसमें ज्यादा डेथ्स हो गया तो दिक्कत है। अरे एंडाउमेंट इंश्योरेंस का मतलब क्या है, एंडाउमेंट इंश्योरेंस का मतलब क्या है, मरने से तो पैसा देना पड़ेगा ना, तो उसमें अगर मोर देन एक्सपेक्टेड डेथ्स तो दिक्कत हो गया, मोर्टेलिटी की वजह से लॉस। और अगर प्योर एंड, अ, तुम्हारा एनुइटी प्रोडक्ट है तो एनुइटी प्रोडक्ट में तो पैसा नहीं देना पड़ेगा और आगे फ्यूचर में तो जो रिजर्व बनाए वो फ्री हो जाएगा। सो एंडाउमेंट इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स में क्या होगा, प्रॉफिट कब आएगा, when actual death is less than expected death. But annuity product में प्रॉफिट कब आएगा, basically this is mortality profit का मैं बात कर रहा हूं, when actual death is more than expected death. समझा? अब दोनों में कंपेयर करना पड़ेगा।
अगर डीएसआर नेगेटिव आ गया तो उसको चेंज हो जाता है।
क्या डीएसआर नेगेटिव आ जाता है? एनुइटी प्रोडक्ट का डीएसआर नेगेटिव है तभी तो मैं बोला कि actual death should be greater than expected death. ठीक है, term insurance, endowment insurance, whole life के लिए कभी डीएसआर नेगेटिव आएगा ही नहीं। क्यों आएगा? इसका मतलब तुम्हारा आंसर गलत आ रहा है। ठीक है, ये वाला पेपर हो गया, दस मिनट का ब्रेक और फिर इसके बाद वाला कर लेंगे। हाँ हाँ वही तो, बारह कितना बजे से क्लास है? बारह से है ना? हाँ तो रुको। हाँ हाँ तो टाइम है अभी, रुको। तुम कहाँ जा रहे हैं? ठीक है फिर तुम चली जाओ। हाँ तो तुम लोग कहाँ जा रहे हैं? दो मिनट, वो, मैंने वाटर ब्रेक, वॉशरूम ब्रेक। कहाँ? अच्छा ठीक है, तुम लोग जाओ।
तुम लोग जाओ मतलब पढ़ाई नहीं करना फिर नहीं जाए।
हाँ तो रुक, हम दो मिनट में आते हैं, दो मिनट।